2023 के पेपर में। और अब इन दिनों में आप लोगों की तैयारी और आप लोगों का रिवीजन I hope बहुत बढ़िया चल रहा होगा। आज सुबह हम लोगों ने बच्चों क्वेश्चंस किए थे और सुबह आज हम लोगों ने जो कंप्लीट ट्वेल्थ है, कंप्लीट ट्वेल्थ का जो सिलेबस है उसके क्वेश्चंस आज हमने सॉल्व किए थे। और आज आप लोगों के कहने पर हम लोगों ने डायग्राम्स जितने एनसीईआरटी में हैं बच्चों, वो डायग्राम्स हो गए, कोई चार्ट दे रखा है, कोई आ, कोई टाई, कोई टेबल दे रखी है, तो वो सारी टेबल, वो सारे चार्ट्स और वो सारे डायग्राम्स से क्या सवाल बन सकते हैं, किस तरह का सवाल पूछा जा सकता है, आज हम उसका सेशन लेकर आए हैं। ठीक है बच्चों, देखिए लगभग आप लोग हमसे दो महीने या दो ढाई महीने से जुड़े हुए हैं और लास्ट के दो ढाई महीनों में हमने ऐसे सुबह और शाम की क्लासेस लेकर लगभग लगभग काफी रिवीजन आप लोगों को करा दिया है। आप लोगों ने बड़े मेहनत से, बड़ी ईमानदारी से और बड़ी शिद्दत से, जिसे कहते हैं ना, पढ़ाई की है, मेहनत की है, रिवीजन किया है। मैं देख रहा हूं आप लोग, क्योंकि नीट की तैयारी बच्चों अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज है, तो आप लोगों को मतलब कभी भी जब कभी भी आप थोड़े मायूस हो रहे हो ना, तो इतना जरूर सोचिएगा कि आप लोगों ने तगड़ी मेहनत की है और इतनी तगड़ी मेहनत की है तो मेहनत तो कभी नुकसान देती ही नहीं है। तो बढ़िया है, आप सुबह लगे हुए हैं, शाम को लगे हुए हैं, पूरे दिन मेहनत कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी चीज है। और इस बात को लेकर जरूर खुश रहिएगा कि आप लोग कुछ नया सीख रहे हैं, कुछ नया जान रहे हैं। और अंत में इतना जरूर कहना चाहूंगा कि आपका पेपर बहुत अच्छा होगा, जितनी आप अपेक्षा रख रहे हैं उससे बेहतर ही होने वाला है। ठीक है ना? तो भाषण तो ठीक है, अब करते रहेंगे, लेकिन आज हम ऑल डायग्राम, जितने डायग्राम्स और चार्ट्स हम आज की क्लास में कवर कर सकते हैं वो अब हम कवर करेंगे। संजय जी सारे एग्जाम्पल्स का वन शॉट करेंगे बेटा, उसकी कोशिश भी अब रहेगी, बट अब आ, आ जाइए, पहले तो चार्ट वार्ट देख लेते हैं कहां से है। 11 से हम चालू करेंगे बच्चों। तो इसमें जितने डायग्राम्स हैं आपके पास और जितने चार्ट्स हैं, जो जितने टाइम, जितने टेबल्स एनसीईआरटी में दे रखी हैं, तो उसकी आज हम बात करेंगे। ठीक है, शुरुआत करें भाई। तो देखो सबसे पहले तो आपके पास ये पांच जगत का आपके पास क्या है, फाइव किंगडम का एक चार्ट दे रखा है। तो फाइव किंगडम का या फाइव जो पांच जगत का चार्ट है, इस पे सवाल बन सकता है। अब कैसे बन सकता है भाई, देखो यहां पर आपके पास क्वेश्चन मार्क डाल सकते हैं, यहां पर क्वेश्चन मार्क डाल सकते हैं, यहां पर ए लिख सकते हैं, यहां पर बी लिख सकते हैं, और आपको वो बताना पड़ेगा कि क्वेश्चन मार्क का मतलब क्या है। तो जैसे मोनेरा है, मोनेरा में हमको पता है सारे प्रोकैरियोट्स होते हैं, उनका काय संगठन कोशिकीय या सेल्यूलर होता है, केंद्रक झिल्ली उनमें नहीं पाई जाती। कवक की बात करें तो कवक का सेल टाइप यूकैरियोट्स है, कोशिका भित्ति सब में पाई जाती है, काइटिन की होती है, काइटिन का मतलब उसमें सेल्यूलोज नहीं होता। तो वैसे तो हम लोगों ने ये वन शॉट में सारा का सारा जैविक वर्गीकरण किया ही था, लेकिन आप तैयार रहिएगा कि अगर कोई चार्ट का सवाल आएगा तो ये चार्ट हूबहू एनसीईआरटी से आ जाएगा।
ठीक है, हूबहू ये एनसीईआरटी का चार्ट डाल देंगे और आपके पास ए बी सी या क्वेश्चन मार्क डाल देंगे और आपसे पूछेंगे बताओ इस, इसको फिल कर दो। ठीक है, तो आपको कैसे तैयारी करनी है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन। अच्छा, इनमें से सबसे जटिल पोषण, सबसे विविध प्रकार का पोषण किसमें मिलता है? मोनेरा में, क्योंकि उसमें स्वपोषी भी है, विषमपोषी भी है, ऑटोट्रॉफ्स भी हैं और हेटेरोट्रॉफ्स भी हैं। ठीक है, फिर जंतु जैसे पोषण को क्या कहते हैं? होलोजोइक। आपसे पूछ सकते हैं कि पादप और जंतु में, प्लांट और एनिमल के काय संगठन, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन में क्या अंतर है? ठीक है ना, आपसे पूछ सकते हैं प्लांट और एनिमल के बॉडी ऑर्गेनाइजेशन में क्या अंतर है। भाई दोनों में उत्तक हैं, दोनों में अंग हैं, फर्क किसका है? अंग तंत्र का, क्योंकि अंग तंत्र केवल एनिमल्स में मिलेगा, प्लांट्स में नहीं मिलेगा। तो इस पर क्या सवाल बन सकता है भाई? एक पूरा चार्ट आ सकता है, पूरा चार्ट यू का यू आएगा और उसमें क्वेश्चन मार्क मार सकते हैं, X Y Z A B C लिख सकते हैं और फिल इन द ब्लैंक्स इसमें पूछ सकते हैं। ठीक है, कोशिका भित्ति किसमें है किसमें नहीं है, यह सवाल बन सकता है। यह भी बन सकता है कि कोशिका भित्ति सेल्यूलोज की किसमें है, गैर सेल्यूलोज की किसमें है, है ना भाई। तो सेल्यूलोज की कोशिका भित्ति किसमें मिलेगी? सेल्यूलोज की कोशिका भित्ति प्रोटिस्टा में मिलती है और प्लांट में मिलती है। प्लांट इसमें भी सेल वॉल प्रेजेंट होती है सेल्यूलोज की अगर होगी, और प्लांट में भी होगी सेल्यूलोज की। किसमें सेल वॉल होगी लेकिन सेल्यूलोज की नहीं है? किसमें ऐसी सेल वॉल तो है लेकिन सेल्यूलोज की नहीं है? तो फंगाई में काइटिन की है और मोनेरा में भी पॉलीसैकेराइड, ये नॉन सेल्यूलर नहीं है बच्चों, नॉन सेल्यूलोज है, पेप्टिडोग्लाइकेन जिसे हम कहते हैं। तो इस तरह से भी सवाल आपके पास बन सकता है। आ, कामिनी जी बेटा ये एनसीईआरटी का ही चार्ट बनाया बेटा अपन ने, अब इससे ज्यादा बड़ा तो मैं कर नहीं सकता बेटा, बोर्ड ही इतना ही है हमारे पास। ठीक है, इसकी हिंदी भी है बच्चों बिल्कुल, तो वो मोनेरा प्रोटिस्टा आपको दे रखा है, इस तरह के सवाल हमारे पास बन सकते हैं। इसमें प्रजनन की विधि भी है, रिप्रोडक्शन जो है संयुग्मन, युग्मक संलयन, निषेचन, निषेचन, और ये भी लक्षण दे रखे हैं बेटा। संयुग्मन जो है ना, संयुग्मन जो है वो जीवाणु में डीएनए स्थानांतरण की तकनीक है। जब एक जीवाणु से दूसरे जीवाणु में डीएनए का स्थानांतरण होता है, एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में जब वो दोनों एक दूसरे के संपर्क में आते हैं और फिर डीएनए का ट्रांसफर होता है, उसको संयुग्मन या कॉन्जुगेशन कहते हैं बेटा। ठीक है, क्लियर है।
हाँ बिल्कुल सही। फिर देखो बच्चों, फिर आपके पास ये डायग्राम्स हैं। ये डायग्राम्स है जीवाणु के अलग अलग शेप, बैक्टीरिया के अलग अलग शेप। तो स्फेरिकल शेप जो होता है बच्चों, ये गोल या स्फेरिकल शेप को क्या कहते हैं? कोकाए। ये आपके पास रॉड आकार का है, रॉड शेप क्या कहलाता है? बैसिलाई। फिर आपके पास ये स्पाइरल शेप का, तर्कु शेप का क्या है? स्पिरिलियम। और कॉमा आकार का, कॉमा शेप का क्या होता है? विब्रियो। तो ये डायग्राम जो है वो आपने पास क्या हो गया भाई, ये आपके पास शेप पर बना सकते हैं। ठीक है, तो इस पर मैच द कॉलम बन सकते हैं बच्चों, मैच द कॉलम बन सकते हैं कि एक तरफ आपके पास कोकाए, विब्रियो, आ, आ, क्या कहते हैं, बैसिलस लिख दें, एक तरफ rod shaped, comma shaped, spherical, और आपको मैच करना है कौन से शेप में कौन सा है। तो स्फेरिकल आकार कोकाए है, रॉड शेप बैसिलस है, तर्कु या स्पिंडल आकार स्पाइरिला है, और कॉमा शेप का क्या होता है? विब्रियो होता है। तो ये जीवाणु या बैक्टीरिया के शेप का सवाल बन सकता है। ठीक है भाई, फिर नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट आपके पास उदाहरण नॉस्टॉक है। ये आपके पास किसका डायग्राम है बच्चों? नॉस्टॉक का। नॉस्टॉक आपको पता होना चाहिए नील हरित शैवाल। अब देखो बच्चों, डायग्राम पे है ना, सुन लेना एक बार, दो तरह के सवाल डायग्राम पे बन सकते हैं। एक तो आपको सीधे डायग्राम दे दे और डायग्राम में आपको लेबलिंग करने को बोल दें, आपको एक्स दे दे और वाई दे दे, आपसे पूछे एक्स क्या है वाई क्या है। तो जैसे नॉस्टॉक में एक्स ये हेटेरोसिस्ट है, हेटेरोसिस्ट विशेष प्रकार की कोशिकाएं हैं बच्चों जो नाइट्रोजन स्थिर करती हैं। तो नाइट्रोजन स्थिर करने वाली कोशिकाएं या जिन कोशिकाओं में या जिन सेल्स में, जिन सेल्स में नाइट्रोजन स्थिर होता है उसको हम हेटेरोसिस्ट कहते हैं। तो एक तो ये है, ये म्यूसिलेज यानी श्लेष्मी आवरण है, ये श्लेष्मी आवरण इन सारी कोशिकाओं को आवृत रखता है। तो डायग्राम में एक सवाल तो क्या बन सकता है बच्चों, एक सवाल तो यह है कि डायग्राम आ जाएगा, एक्स और वाई आपको लेबल करना होगा, पहला सवाल। दूसरे तरह का सवाल क्या बन सकता है, आपसे पूछे कि एक्स जो है उसका कार्य क्या है। आपको डायग्राम बना दे, डायग्राम में इसको एक्स लिख लें और इसका कार्य पूछें। तो पहले आपको एक्स पता करना पड़ेगा कि सर एक्स तो हेटेरोसिस्ट है, हेटेरोसिस्ट है तो इसका कार्य क्या है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण है। दूसरा और तीसरे तरह का सवाल क्या है, आपको यह डायग्राम दे दें और आपसे यह पूछे कि दिए गए चित्र का जो ऑर्गेनिज्म है उसके लक्षण क्या है। तो आपको पता करना पड़ेगा कि भाई ये डायग्राम किसका दे रखा है, नॉस्टॉक का। नॉस्टॉक है तो ब्लू ग्रीन एल्गी है, ब्लू ग्रीन एल्गी है तो किसके अंदर आएगी, मोनेरा जगत में, तो इसके लक्षण पूछ सकते हैं। इस पे पूछ सकते हैं कि इनकी कोशिका भित्ति सेल्यूलोज से बनी है या नॉन सेल्यूलोज से, तो इनकी सेल, इनकी कोशिका भित्ति में सेल्यूलोज नहीं है, इनकी कोशिका भित्ति पेप्टिडोग्लाइकेन से बनी है।
ट्राइकोम इसमें नहीं है अरिजीत जी, इसमें म्यूसिलेज का आवरण है, इसमें ये जो ये जो पूरा तंतु या फिलामेंट है उसको ट्राइकोम कहते हैं, बट एनसीईआरटी में नहीं है बेटा, ठीक है ना। तो आपको एक डायग्राम पे तीन तरह के सवाल कैसे बन सकते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। डायग्राम की लेबलिंग सुन लेना आप, देखो बच्चों समझ लो लास्ट के समय में डायग्राम पे, हाँ Tanushka ji, transposons mobile genetic elements हैं बेटा। ट्रांसपोजॉन्स का मतलब होता है ऐसे डीएनए जो एक गुणसूत्र से दूसरे गुणसूत्र पर अपना स्थल परिवर्तित कर सके। अगर कोई डीएनए है जो एक क्रोमोसोम से दूसरे क्रोमोसोम पर मूव कर सकता है, ट्रांसफर होता है, तो इस मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट्स या जंपिंग जीन्स को ट्रांसपोजॉन्स कहते हैं तनुष्का जी, ठीक है बेटा। तो डायग्राम पे तीन तरह के सवाल आएँगे बच्चों, यहाँ पर सुन लेना, मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ। तीन तरह के संभावना डायग्राम्स के सवाल पर। सबसे पहला तो लेबलिंग, सबसे कॉमन तरह का है, डायग्राम आ जाएगा, डायग्राम में आपको एक्स वाई जेड लिख देंगे और आपसे पूछेंगे ये लेबलिंग कंफर्म कर दो। दूसरा सवाल आ सकता है लेबलिंग और उसके कार्य पर, जो भी आपको लेबल करने को बोला गया है एक्स वाई, उसका कार्य पूछ सकते हैं, वो क्या काम करता है पूछ सकते हैं। और तीसरा, उससे संबंधित जिस ऑर्गेनिज्म का वो डायग्राम है उस ऑर्गेनिज्म का कोई लक्षण पूछ सकते हैं। तीन तरह के सवाल आपको ध्यान रखना है, ठीक है भाई। फिर नेक्स्ट डायग्राम क्या है आपके पास, ये विभक्त डिवीजन वाला बैक्टीरिया। ये एक बैक्टीरिया है बच्चों, और इसमें बेसिकली डिवाइडिंग तो ठीक है, इसमें डीएनए ट्रांसफर भी बता सकते हैं। दो बैक्टीरिया हैं, दो बैक्टीरिया एक दूसरे के संपर्क में है, तो ये डीएनए ट्रांसफर भी हो सकता है या ये बैक्टीरिया डिवीजन भी दर्शा रहा है। सब एरियल का मतलब बेटा जो देखो ये तो तने के रूपांतरण होते हैं बेटा, एरियल मतलब जो सॉइल के ऊपर रहता है, एक अंडरग्राउंड जो मृदा के नीचे रहता है, और एक जमीन के थोड़ा सा नीचे और ऊपर रहता है, तो उसको सब एरियल कहते हैं। ठीक है भाई, चलिए फिर आपके पास अब देखो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये डायग्राम्स पूछे जा सकते हैं। क्या क्या है आपके पास फिगर में, क्या क्या दे रखा है। ये तो आपको डायनोफ्लैजिलेट दे रखा है, क्या दे रखा है बच्चों, डायनोफ्लैजिलेट है। ये आपको क्या दे रखा है, यूग्लीना है। ये आपको क्या दे रखा है, स्लाइम मोल्ड दे रखा है। और ये आपके पास पैरामीशियम है। तो कोई भी डायग्राम, मैंने कहा तीन तरह के सवाल बना सकते हैं।
तीन तरह के सवाल बना सकते हैं। पहला तो आपको सिंपल ये चित्र आ जाएगा और आपसे पूछेंगे दिया गया चित्र किसका है, दिया गया चित्र किसका है, कौन सा ऑर्गेनिज्म है, सीधा सवाल बना देंगे। दूसरा आपको लेबल, इसमें तो लेबलिंग है नहीं, इस डाय, अब सुनो, इस डायग्राम में कोई लेबलिंग तो है नहीं, इसका मतलब ये सारे डायग्राम एग्जाम्पल ऑर्गेनिज्म के हैं। अब ऑर्गेनिज्म के हैं तो सवाल पूछ लेंगे, जैसे ये डायग्राम NEET में आ गया, ये डायग्राम NEET में आ गया और अब आपसे इस डायग्राम के लक्षण पूछ लेंगे, तो आपको पता होना चाहिए ये डायग्राम किसका है, स्लाइम मोल्ड्स का। स्लाइम मोल्ड्स किसमें आते हैं? अरे स्लाइम मोल्ड्स किस किंगडम में आते हैं? प्रोटिस्टा में आते हैं। तो आपसे पूछ लेंगे कि इनमें सेल वॉल होती है या नहीं, इनमें कोशिका भित्ति होती है या नहीं, तो आपको पता है सर इनमें सेल वॉल तो होती ही नहीं, स्लाइम मोल्ड्स हैं, इनमें कोशिका भित्ति नहीं होती। लेकिन सर हां, जब प्रतिकूल परिस्थितियाँ होती हैं, अनफेवरेबल कंडीशंस होती हैं, तो इनमें फलन काय बनता है, फ्रूटिंग बॉडी बनती है, और फ्रूटिंग बॉडी बनती है तो उसके ऊपर जो बीजाणु बनते हैं, उसके ऊपर जो स्पोर बनते हैं, उनमें सेल वॉल होती है। फिर यह पूछ सकते हैं कि ये विषमपोषी है, स्वपोषी है, तो हमको पता है सारे के सारे हेटेरोट्रॉप्स हैं, सारे के सारे विषमपोषी हैं और ज्यादातर मृतोपजीवी होते हैं। मृतोपजीवी का मतलब saprophytic, dead decaying organic matter से न्यूट्रिशन होगा। तो आप समझ रहे हो, ये किसी के भी लक्षण पैरामीशियम पूछ सकते हैं। अब पैरामीशियम आते तो किसमें है, प्रोटिस्टा में आएगा, बिल्कुल किंगडम तो प्रोटिस्टा है, लेकिन उसके अंदर ये किसमें आएँगे, प्रोटोजोआ में। पैरामीशियम किसमें आएगा, प्रोटोजोआ में। इसमें सवाल पूछ सकते हैं कि इनकी गमनांग क्या है, इनका लोकोमोटरी ऑर्गन क्या है, क्योंकि प्रोटोजोआ को अपन चार वर्गों में डिवाइड करते हैं और चार वर्गों में डिवाइड, ठीक है, तो आपके पास पैरामीशियम जो है उसको हम गमनांगों के आधार पर, तो पैरामीशियम में क्या होता है बच्चों, सीलिया। पैरामीशियम में गमनांग के रूप में क्या होता है, सीलिया। तो आपको यह ध्यान रखने हैं। आ रही है बात समझ में? यूग्लिना आपसे पूछ सकते हैं, आपसे पूछेंगे यूग्लिना में सेल वॉल तो नहीं होती, तो ये बाह्य आवरण, बाहर प्रोटीन का आवरण होता है, और यूग्लिना में जो बाहर प्रोटीन का आवरण या कवरिंग होती है उसे क्या कहते हैं, पेलिकल कहते हैं। आपसे यह भी पूछ सकते हैं बच्चों, यह भी यूग्लिना का फोटो देके पूछ सकते हैं, इसके प्रकाश संश्लेषी वर्णक, इसके फोटोसिंथेटिक पिगमेंट किसके समान है, तो एनसीईआरटी में दे रखा है इसके प्रकाश संश्लेषी वर्णक उच्च पादपों के समान है, हायर प्लांट्स के समान है, मतलब यूग्लिना में क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी मिलेगा।
देखो बच्चों, इस क्लास का उद्देश्य यह है कि आपको मैं सिर्फ यह बता सकूं कि हर डायग्राम से कितने तरह के, किस प्रकार के सवाल बन सकते हैं। ठीक है, देखो बच्चों, आप पढ़ रहे हो, बहुत मेहनत से पढ़ रहे हो, बट एक थोड़ी सी अप्रोच मैं आपको यहां पर बताना चाहता हूं कि डायग्राम से क्या ही बना सकते हैं। सर अगर कोई चित्र आ जाए, क्योंकि अगर आपको पहले से पता रहेगा, आप पहले से प्रिपेयर्ड रहोगे कि सर डायग्राम पे इसी तरह का सवाल आएगा, तो आपकी तैयारी अपने आप बेहतर हो जाएगी। बस यही उद्देश्य है। लक्षण तो हम सबने पढ़े हुए हैं, लक्षण आप सबको याद है, आप समझ रहे हो, आज युगलिना के लक्षण सबको याद है, तो सर डायग्राम पे सवाल कैसे बना देंगे? ये चित्र बना हुआ आ जाए और आपसे पूछेंगे इनमें से कौन से कथन सही है गलत है, तो आपको पहचानना पड़ेगा, अच्छा ये जो डायग्राम है ये युगलिना का है, ये युगलिना का है तो सर ये ये संयोजक कड़ी भी हो गई, ये तो एनिमल और प्लांट के बीच का संयोजक कड़ी भी हो गई। बिल्कुल बढ़िया उमेश जी। अब ये आ, कैसे हो गई? न्यूट्रिशन के आधार पर, पोषण के आधार पर। जब लाइट होती है तो ये प्रकाश संश्लेषण करती है, लाइट नहीं होती तो ये विषमपोषी या हेटेरोट्रॉफ हो जाती है। तो लक्षण तो आप सब लोगों को याद है, लक्षण तो हमने इनके सारे वन शॉट में किए भी थे, लेकिन डायग्राम के आधार पर भी वो लक्षण पूछ सकते हैं। आ गई बात सबको समझ में आ रही है? ठीक है। अब ये देखो, ये कवक है। अब कवक में ये डायग्राम किसका है? म्यूकर का है। ये आपके पास किसका है? एस्परजिलस का है। और ये आपके पास किसका है? मशरूम या अगेरिकस। ठीक है, अब इस डायग्राम से क्या-क्या पूछ सकते हैं? ये चित्र आ जाए आपके पास, या ये चित्र आ गया मान लो। अब ये चित्र आपसे पूछ ले, ये आपसे पूछ ले कि भाई ये कौन से वर्ग का कवक है, तो आपको पता होना चाहिए ये एस्परजिलस है। एस्परजिलस किसको बिलोंग करता है? एस्परजिलस किसको बिलोंग करता है? एस्कोमाइसिटीज। समझ आएंगे। अब इस पे यह भी सवाल पूछ सकते हैं कि दिए गए चित्र में, दिए गए चित्र में अलैंगिक बीजाणु कौन से होते हैं? ठीक है, in the given diagram asexual spores will be. तो अब आपको पता है एस्परजिलस है, एस्परजिलस है तो एस्कोमाइसिटीज है। एस्कोमाइसिटीज के अंदर एसेक्सुअल स्पोर कौन से होते हैं भाई? कॉनिडिया। समझ रहे हो? लक्षण तो वही है, लक्षण वही रहने हैं, लेकिन डायग्राम के आधार पर कैसे सवाल बन सकते हैं वो मैं आपको समझा रहा हूं। देखो बच्चों, इस सेशन का उद्देश्य सिर्फ यही है, ठीक है ना। काफी बार हमको लग रहा होगा सर डायग्राम तो हम खुद ही देख लेंगे, इसमें नया क्या है। तो सिर्फ आपको प्रिपेयर करने के लिए बता रहा हूं कि एक डायग्राम से लक्षण भी बनाकर पूछ सकते हैं। जैसे अगेरिकस, तो अगेरिकस मतलब मशरूम है, यह खाने योग्य मशरूम है, यह खाने योग्य मशरूम है। कौन से वर्ग को बिलोंग करेगा? बेसिडियोमाइसिटीज में। कौन से बेसिडियोमाइसिटीज? इसमें पूछ लें अलैंगिक जनन कैसे होता है भाई, हाँ, अरे दीपश्री बेटा एंडोजीनस नहीं होता बेटा, कॉनिडिया एक्सोजीनस होता है। ये देखो बाहर बीजाणु बनेंगे, गलती मत कर देना बेटा, कॉनिडिया एक्सोजीनस होते हैं। म्यूकर ये फाइकोमाइसिटीज में आता है, और फाइकोमाइसिटीज के अंदर जो अलैंगिक बीजाणु होते हैं, जो चल बीजाणु जूस्पोर्स और एप्लानोस्पोर्स अचल बीजाणु, ये एंडोजीनस, ये अंतःजनित होते हैं बेटा। कॉनिडिया एक्सोजीनस होता है। हां, इसके अंदर सेक्सुअल स्पोर एस्कस होते हैं, एस्कोस्पोर्स, इनके अंदर सेक्सुअल स्पोर एस्कोस्पोर्स होंगे और वो सही है, वो अंतःजनित या एंडोजीनस होंगे। बहुत बढ़िया भाई एरन येगर ने। तो बेसिडियोमाइसिटीज में बीजाणु तो बनते, एसेक्सुअल स्पोर बनते ही नहीं है, तो इनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अलैंगिक जनन फ्रैगमेंटेशन से होता है। हां, इनमें केवल लैंगिक बीजाणु बनते हैं, लैंगिक बीजाणु को कहते हैं बेसिडियोस्पोर्स, और जो एक्सोजीनस बाहर बनते हैं, ये ये फलन काय के बाहर बनते हैं एक्सोजीनस। तो लक्षण तो सबको ही मालूम है, ठीक है, लक्षण तो आप सबको मालूम है, हम सिर्फ उस लक्षणों को डायग्राम के संबंध में जोड़ रहे हैं। एक चित्र आ जाए, चित्र से लक्षण पूछ लें। हम आज का आज का जो सेशन है वो सिर्फ आपको डायग्राम और लक्षणों को जोड़ पाने का ही है, ठीक है। फिर आपके पास ये वायरसेस हैं भाई, ये तंबाकू mosaic virus, tobacco mosaic virus का डायग्राम है। ये हमको पता है जीवाणु भोजी है, ठीक है, दोनों वायरसेस ही हैं। अब फर्क है, टोबैको मोजेक वायरस में यह आनुवांशिक पदार्थ आरएनए होता है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है। ये कैप्सिड जो है प्रोटीन आवरण होता है बिल्कुल, और ये इसकी छोटी छोटी इकाइयां क्या कहलाती हैं, कैप्सोमियर्स। ये कैप्सिड तो पूरा प्रोटीन कोट है, इसकी छोटी छोटी इकाइयां क्या कहलाती है, कैप्सोमियर। तो वायरस का प्रोटीन आवरण या प्रोटीन कोट क्या कहलाता है, कैप्सिड। ये जीवाणु भोजी है, जीवाणु भोजी में मुख्य रूप से आनुवांशिक पदार्थ डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है। ये ज्यादातर जो जीवाणु भोजी हैं, टी टू है, टी फोर है, लैम्डा फेज है, ये जितने जीवाणु भोजी होते हैं इनके अंदर द्विरज्जुक डीएनए होता है और ये जीवाणु को नुकसान पहुंचाता है। ये किसको नुकसान पहुंचाते हैं भाई, जीवाणु या बैक्टीरिया को नुकसान पहुंचाते हैं। आ गई बात समझ में? तो ये वायरसेस पे आ सकता है, इनके आनुवांशिक पदार्थ पे पूछ सकते हैं सवाल, इनके प्रोटीन आवरण, प्रोटीन कोड पे पूछ सकते हैं। बिल्कुल सही, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है। फिर क्या है बच्चों, अच्छा ये तो हिंदी में है फिर आपके पास। अब देखो प्लांट किंगडम, प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम में बहुत ज्यादा संभावना है कि डायग्राम पे सवाल आ जाए।
ए के बीजे ने लिखा है, सर पढ़ने का मन नहीं हो रहा। देखो यार, जीवन में इसका तो देखो मेरे पास एक बहुत सिंपल सा जवाब है कि जीवन में क्या है बच्चों, दो ही आपको तरीके मिलेंगे जीने के। एक तो वो तरीका है कि आप जैसा चाहते हैं वैसा जीवन आप जी सकें, और दूसरा तरीका है कि लोग तय करें कि आपको कैसे जीना है। तो अगर आप अपने हिसाब से अपना जीवन व्यतीत करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मैं अपने तरीके से, अपने हिसाब से, अपने फ्रीडम से जीवन जी पाऊँ, तो उसके लिए बच्चों काफी बार मन तो मारना ही पड़ेगा, ठीक है ना। अब आप एक चीज सोचिए, आपका उद्देश्य इस समय अगर एग्जाम की तैयारी करना है, एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है, तो उसके लिए आपको अभी मेहनत करनी पड़ेगी। आपके पास इस समय दूसरा विकल्प है नहीं। हाँ सर, हाँ मैं ये नहीं करना चाहता, मैं ये एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना चाहता, मैं तो कुछ और करना चाहता हूँ, तो फिर जो आप कुछ और करना चाहते हैं उस पर मेहनत कीजिए। कुछ नहीं करने से जीवन में नहीं फायदा होगा ना बेटा। आप खाली बैठे बैठे सिर्फ सोच रहे हैं, सिर्फ ओवर थिंक कर रहे हैं, उससे नुकसान ही होना है। सोचिए कम और करिए ज्यादा। इस उम्र में, इस उम्र में अगर आप बहुत ज्यादा चीजें कर रहे हैं, गलतियाँ भी कर रहे हैं, वो भी अलाउड है, लेकिन कुछ नहीं कर रहे हैं, हाथ पे हाथ धरे बैठे हैं ना, वो नुकसान देता है। इस उम्र में 17, 18, 19 साल की अगर आपकी उम्र है, 17 से 20 साल की उम्र होगी आप लोगों की इस बीच में, तो इस समय आपकी फिजियोलॉजी, इस समय आपकी कार्य की जो है वो सबसे बेस्ट है यार। इस समय आपके न्यूरॉन सबसे बेहतर स्टिम्युलेटेड है, उत्तेजित हैं, पेशियाँ आपकी बेहतर काम कर रही हैं, तंत्रिका तंत्र काम कर रहा है, पाचन तंत्र बढ़िया काम कर रहा है। इस समय 17 से 22 साल की जो एज होती है ना, उस समय ह्यूमन फिजियोलॉजी, मानव कार्य की बेहतरीन होती है, बिना किसी दिक्कत के काम करती है। तो जब आपका शरीर आपका साथ दे रहा है तो फिर थोड़ा बेहतर करिए यार, कुछ अच्छा करिए, ठीक है। ये तो आपको करना पड़ेगा। कुछ नहीं करना है, ओवर थिंक करना है, सर खाली बैठे हैं सोच रहे हैं सर नहीं, इतना कुछ नहीं, उससे उससे नुकसान ही होगा। कुछ भी करो, मैं तो कह रहा हूँ जब जीवन, जब आपको लग रहा है ना सर बहुत ज्यादा सोच रहे हैं सर, हम ये सोच रहे हैं एग्जाम में क्या सवाल आएँगे, एग्जाम में सर हम आ, नहीं कर पाए तो पता नहीं क्या सवाल, इतना सोच अगर दिमाग जा रहा है ना, तो एक खाली पेपर उठाओ, खाली पेपर पे फ्लो चार्ट बनाना चालू कर दो। परिसंचरण तंत्र का फ्लो चार्ट बना लो, पादप जगत के उदाहरण लिखने लग जाओ, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के खाली पेपर पे उदाहरण या कुछ लिखने लग जाओ, अपने आप मस्तिष्क उन चीजों को छोड़कर उस उदाहरण में फंस जाएगा। तो तरीके तो आपको अपने आप ढूँढने पड़ेंगे। अपने रूम में नहीं पढ़ पा रहे हो छत पे जाके पढ़ लो यार, छत पे नहीं पढ़ पा रहे हो पार्क में जाके पढ़ लो, पार्क में नहीं पढ़ पा रहे हो अपने रूम में टेबल कुर्सी पे बैठ के पढ़ लो। कोई भी तरीके से इन दस दिनों में वो काम कर लो जो आपको सात मई में फायदा दे। सिंपल सी बात यह है, ठीक है। चलो भाषण तो बहुत हो गया। ये सब डायग्राम है बच्चों, ये सारे डायग्राम है। अब देखो ये आपके पास ग्रीन एल्गी है, ग्रीन एल्गी है और ग्रीन एल्गी में ये वॉलवॉक्स है। वॉलवॉक्स हमको पता है कॉलोनी के रूप में पाई जाती है और ये गतिशील है, मोटाइल कॉलोनी है। तो ये बाहर पेरेंट कॉलोनी है, अंदर उसके अंदर ये डॉटर कॉलोनी है। वॉलवॉक्स कौन सी शैवाल है? ग्रीन एल्गी। तो इस पे सवाल बना सकते हैं भाई, इनकी कोशिका भित्ति क्या है? इनकी कोशिका भित्ति में सेल्यूलोस है, पेक्टोज है। इनका भोजन संचय, इसका संचित भोजन क्या है सर? इसमें स्टार्च है। इनमें फ्लेजिला कितने होते हैं सर? दो से आठ फ्लेजिला होते हैं इनमें, सारे के सारे समान आकार के होते हैं, बिल्कुल सही है। तो ये सारे लक्षण आपसे पूछ सकते हैं। फिर इनमें वर्णक कौन से हैं? क्लोरोफिल ए और बी है। फिर आपके पास ए का सेकंड ये क्या है आपके पास? ये यूलोथ्रिक्स है, ये आपके पास यूलोथ्रिक्स है, ये भी ग्रीन एल्गी है लेकिन ये तंतुमय है। ये भी है तो ग्रीन एल्गी, हरी शैवाल है, लेकिन ये तंतुमय है। तो ये कॉलोनी में पाई जाती है, ये तंतुमय फिलामेंटस के रूप में है। ये दो आपके पास ग्रीन एल्गी है, ठीक है। एक क्लमाइडोमोनास भी दे रखी थी पुराना पुराना एक एक कोशिक या क्लमाइडोमोनास का डायग्राम भी पुरानी एनसीईआरटी में दे रखा है। फिर आपके पास ये सब भूरी शैवाल आ गई। ये भूरी शैवाल में ये आपके पास लैमिनेरिया है, बिल्कुल लैमिनेरिया। ये आपके पास फ्यूकस है और ये आपके पास डिक्टियोटा है। ये सारे ब्राउन एल्गी हैं। ब्राउन एल्गी में ही सेल्यूलोज तो होता है लेकिन उसके साथ साथ एल्गिन मिलता है इनकी कोशिका भित्ति में। फिर इनके विशेष लक्षण क्या है? इनमें संचित भोजन, स्टोर्ड फूड, लैमिनेरिन और मैनिटॉल होता है। फ्लेजिला इनमें दो होते हैं, दोनों अनइक्वल होते हैं। फिर इनके अंदर इंपॉर्टेंट चीज, इनके युग्मक यानी गेमीट्स हैं, इनके पास बीजाणु हैं, वो नाशपाती आकार के पियर शेप्ड के होते हैं। तो ये लक्षण पूछ सकते हैं। फ्यूकस आपको पता होना चाहिए, इकलौती शैवाल है जो डिप्लॉइड है, डिप्लॉइड है, इकलौती शैवाल है जिसका जीवन चक्र डिप्लॉन्टिक है। तो ये डायग्राम दे देंगे, आपको पता करना पड़ेगा फ्यूकस है तो उसके लक्षण बना सकते हैं। फिर आपके पास ये देखो, ये आपके पास लाल शैवाल है, लाल शैवाल में ये पोरफायरा है और ये पॉलीसाइफोनिया है, ये दोनों लाल शैवाल है। लाल शैवाल में भाई सेल्यूलोज के साथ साथ सल्फेट के एस्टर्स होते हैं। फ्यूकस और डिक्टियोटा में डिफरेंस कैसे करें? तो ये तो बेटा देखो, जो इसमें ज्यादा शाखाएं लग रही है ना डायग्राम में, जिसमें जो ज्यादा फैला हुआ है वो डिक्टियोटा है, और जो एक ही दिशा में फैला हुआ है, एक ही दिशा में मुड़ा हुआ है, वो फ्यूकस है। पता कर लोगे यार।
ठीक है ना, तो वो तो आप पता कर ही लोगे। जो देखो ये यहां पर सिर्फ एक ही जो कम शाखित लग रहा है वो फ्यूकस है, जो भर भर के शाखाओं में है वो आपके पास डिक्टियोटा है। पोरफायरा बिल्कुल सही खाने योग्य है, खाने योग्य शैवाल पोरफायरा है, रेड एल्गी, और ब्राउन एल्गी भी होती है, दो खाने योग्य, लैमिनेरिया और सैर <coughs> लैमिनेरिया और सैरगैसम वो भी होती है। फिर लाल शैवाल में आपको याद रखना है क्लोरोफिल ए और डी होता है। फिर ये ऐसी शैवाल है जिनमें फ्लेजिला नहीं होता, ये ऐसी शैवाल है जो समुद्र की सतह पर भी होती है, गहराई में भी पाई जाती है। फिर एनसीईआरटी में एक लाइन है, अभी तभी नोट कर लेना, ये ऐसी शैवाल है जिसमें निषेचन के पश्चात जटिल परिवर्तन देखे जाते हैं, पोस्ट फर्टिलाइजेशन कॉम्प्लेक्स चेंजेस देखे जाते हैं, तो वो सब लाल शैवाल के लक्षण हैं। तो इस तरह से डायग्राम से लक्षणों के बीच का कनेक्शन आपको बनना है। बेटा आप देखो स्कोर अब कम आ रहा है, ज्यादा आ रहा है, अब इस पर विचार विमर्श ना ही करें तो बेहतर है। अब कुल दस दिन है यार, ठीक है, लास्ट के दस दिनों में मैं आपको बता दूंगा। देखो लास्ट के दस दिन सिर्फ आपके हैं। अब लास्ट दिन, लास्ट के दस दिनों में या लास्ट के हफ्ते भर जो है ना, वो मैं आपको यही कहूंगा कि बहुत ज्यादा चीजें और जो चीजें आपने अब पहले से पहले नहीं पढ़ी हुई हैं उनको देखने की जरूरत नहीं है। अब जितनी चीजें आप पढ़ चुके हैं, पहले देख चुके हैं, उन्हीं को रिवाइज करने का ही समय है। लास्ट के दस दिनों में कोई नई चीज लेकर बैठोगे, कोई नई चीज पढ़ोगे, कोई चीज पहली बार पढ़ने की कोशिश करोगे तो वो अब काम नहीं आएंगी। वैसे भी लास्ट के महीने भर में रिवीजन करना होता है, लेकिन लास्ट के दस दिनों में तो आपको सिर्फ उन्हीं चीजों को पढ़ना है जिनको आप पहले पढ़ चुके हो। अब दस दिन से भी कम ही रह गए हैं यार, छब्बीस तो खत्म हो गई, सात को एग्जाम है, तो कुल मिला मतलब इफेक्टिवली अब नौ दिन है आपके पास। बढ़िया, ठीक है भाई। तो ये आपको एल्गी के लक्षण मैंने यहां पर ध्यान रखने हैं, ये हिंदी में बना रखे थे। फिर ये एल्गी है, देखो भाई ये लक्षण अपने देख ही लिए थे, ये ग्रीन एल्गी, ये ब्राउन एल्गी, ये रेड एल्गी है। उनका कॉमन नाम है pigments A B A C A D है। Starch, mannitol, laminarin, floridean starch. कोशिका भित्ति सेल्यूलोज है, बाहर वाली परत में पेक्टोज होता है। सेल्यूलोज के साथ सल्फेट एस्टर्स हैं, इसमें एल्गिन है। दो से आठ है इक्वल, दो से अनइक्वल और इसमें एब्सेंट है। तो कौन सी शैवाल है जिसमें फ्लेजिला नहीं पाया जाता? या सवाल आ जाए ऐसी शैवाल, ऐसी एल्गी बताओ जिसमें अगतिशील बीजाणु है, अगतिशील युग्मक है, नॉन मोटाइल स्पोर्स आ जाए, नॉन मोटाइल गैमीट्स आ जाए, तो आंसर आप क्या करोगे? लाल शैवाल करोगे।
ठीक है भाई, तो ये आपके पास बिंदु। फिर आपके पास ये ब्रायोफाइट्स हैं। ब्रायोफाइट्स में ऊपर वाला डायग्राम आपके पास लिवरवर्ट का है और लिवरवर्ट में आपको डायग्राम किसका दे रखा है? मर्केंशिया का। नीचे वाले डायग्राम आपके पास मॉसेस के हैं, है तो ब्रायोफाइट लेकिन मॉसेस हैं। इसमें आपके पास ये तो फ्यूनेरिया है और ये आपके पास फेग्स फेगनम है। तो ये आपके पास लिवरवर्ट्स हैं। अब इसमें क्या-क्या डायग्राम पे सवाल बन सकते हैं? सबसे पहले मर्केंशिया में मेल और फीमेल अलग-अलग है। ये मादा थैलस है यानी फीमेल थैलस है, और ये नर यानी मेल थैलस ये है, ये फीमेल थैलस है। इसका मतलब मर्केंशिया डाइशियस है। ये लक्षण आपको ट्वेल्थ के फर्स्ट चैप्टर में भी मिलेगा। ठीक है भाई। अरे एकेबी जी बचे हुए बेटा, जब लास्ट के सात आठ दिनों में थोड़ा तो खुद ही तैयारी कर लीजिए यार। भाई सात तारीख को फिर हम थोड़ी बैठेंगे आपके साथ एग्जाम देने यार। अब लास्ट के सात आठ दिनों में तो कोशिश कीजिए बेटा कि खुद अपने आप खाली समय बैठकर मोबाइल स्क्रीन से बाकी सब चीजों से दूर रहकर एनसीईआरटी को बढ़िया तरीके से पढ़िए बेटा। है, अब मैं इतना तो आप सोचिए कि आप सोच रहे हैं कि सर छह तारीख तक हम यूट्यूब के इतने सारे वीडियोस देख लें, तो बेटा अब लास्ट के सात आठ दिनों में यही कहना चाहूंगा, लास्ट के सात आठ दिनों में अपने एनसीईआरटी को घोट लीजिए, बेहतर तरीके से रिवाइज कर लीजिए। मैं आज का सेशन सिर्फ आपको बताने का है कि आपको तैयारी कैसे करनी है। ठीक है बच्चों, मैं आपके लिए चीजें याद नहीं रख सकता, याद आपको खुद को रखनी पड़ेगी। हाँ, मैं आपको यहां पर आकर बता सकता हूं कि चीजों को आसान कैसे कर सकते हो, चीजों को आसानी से समझ कैसे सकते हो, चीजों को एक से दूसरे के साथ जोड़ कैसे सकते हो, लेकिन सात मई का पेपर आपको खुद को देना है। गोले आपको उस दिन खुद भरने हैं, क्वेश्चंस आपको खुद समझकर उसका जवाब देना है। तो लास्ट के सात आठ दिनों में एनसीईआरटी को तटस्थ रूप से, एनसीईआरटी की हर एक लाइन को तरीके से रिवाइज कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा आप लोग। आ रही है बात समझ में? फुल सिलेबस किया था नेहा जी अपन ने कल इलेवेंथ का पूरा सिलेबस का टेस्ट मैंने क्वेश्चंस कराए थे। आज हमने पूरे ट्वेल्थ के चैप्टर्स के पूरे सिलेबस के टेस्ट कराए थे बेटा, ठीक है ना। तो ये अब इसमें लक्षण बच्चों देखो, ये डाइशियस है, फिर गेमा कप्स पे सवाल बन सकता है, मैंने बनाया ये जेमा कप्स पे सवाल बन सकता है कि जेमा कप्स के लक्षण क्या है, या इसको आपको ए लेबल कर देंगे और आपसे पूछेंगे बताओ जेमा कप्स क्या है, ये अलैंगिक है या लैंगिक है, तो आपको पता होना चाहिए था भाई एसेक्सुअल है।
समझ रहे हो? तो राइजोइड्स मूलाभास पे सवाल बना सकते हैं भाई, मूलाभास। फिर स्फेग्नम में आपके पास बना सकते हैं ये एंथरीडिया आर्कीगोनिया। फिर इनमें आपको ये गेमीटोफाइट युग्मकोद्भिद जो एन होता है, बीजाणुद्भिद स्पोरोफाइट। स्पोरोफाइट किसमें विभाजित होता है? फुट, सीटे और कैप्सूल में। तो इनमें कौन सी संरचना द्विगुणित है, कौन सी संरचना अगुणित है, ये याद रखना। युग्मकोद्भिद गेमीटोफाइट की सारे लक्षण एन है, ठीक है। युग्मकोद्भिद गेमीटोफाइट के सारे लक्षण एन है और बीजाणुद्भिद स्पोरोफाइट के सारे लक्षण टू एन है। विवेक जी बहुत बढ़िया भाई, ठीक है। तो आप समझ लीजिए डायग्राम पे कितने तरह, डायग्राम से लक्षणों पे सवाल कैसे बना सकते हैं। स्फैग्नम को हम किस नाम से जानते हैं? पीट मॉस कहते हैं, बॉग मॉस कहते हैं। इसका आर्थिक महत्व डायग्राम बना देंगे और इसका आर्थिक महत्व पूछ लेंगे, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। ये जीवाश्म के रूप में यूज होता है, इसमें जल अवशोषण की क्षमता ज्यादा होती है, इसका मतलब जल अवशोषण, इसका मतलब ये पैकिंग मटेरियल के रूप में यूज हो सकता है, ठीक है। तो ये सारे लक्षण आपके पास बना सकते हैं भाई। फिर ये टेरिडोफाइट्स हैं। अब एक चीज और सुन लेना बच्चों, <clears throat> एक चीज और ये है कि एक ब्रायोफाइट का डायग्राम दे देंगे, एक टेरिडोफाइट का डायग्राम भी दे सकते हैं। आप समझ रहे हो, एक तरफ सेलेजिनेला का डायग्राम दे देंगे, एक तरफ स्फैग्नम का डायग्राम दे देंगे, और फिर आपसे पूछेंगे दोनों में तुलना। तो आपको पता होना चाहिए एक स्फैग्नम है तो ब्रायोफाइट है, उसके लक्षण अलग होंगे, टेरिडोफाइट सेलेजिनेला है, इसके लक्षण अलग होंगे। दो अलग अलग डायग्राम को एक साथ बना के सवाल बना सकते हैं। तो ये आपके पास सेलेजिनेला है, बिल्कुल सही, संजीवनी जिसे आप कहते हो, ये सेलेजिनेला टेरिडोफाइट है। कैसा टेरिडोफाइट है? ये समबीजाणु टेरिडोफाइट्स है भाई। ये समबीजाणु है या विषम बीजाणु, होमोस्पोरस टेरिडोफाइट्स या हेटेरोस्पोरस? तो ये भी सवाल बना सकते हैं, ये सर हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट है, सेलेजिनेला है। फिर ये इक्विसेटम है, इक्विसेटम को और किस नाम से जानते हैं भाई? ये घोड़े की पूंछ आकार का है, हॉर्स टेल्स। ये घोड़े की पूंछ जैसा है इसलिए इसको हॉर्स टेल्स कहते हैं। ये आपके पास फर्न हो गया, सबसे बड़ा समूह जो है टेरिडोफाइट्स का वो आपके पास फर्न हो गया। और ये सेल्विनिया है, ये भी हेटेरोस्पोरस है भाई। सेल्विनिया भी कैसा होता है? हेटेरोस्पोरस। एनसीईआरटी में बार बार दे रखा है, सेलेजिनेला और सेल्विनिया जैसे हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स। तो इन सेलेजिनेला और सेल्विनिया में सबसे पहले बीज प्रवृत्ति आई, सीड हैबिट सबसे पहले किसमें आया? तो सीड हैबिट सबसे पहले सेलेजिनेला और सेल्विनिया में आया। डॉक्टर बेटा डाइशियस का मतलब होता है मेल और फीमेल अलग अलग होते हैं बेटा, और मोनोइशियस का मतलब है मेल और फीमेल एक ही प्लांट पर होते हैं।
ठीक है भाई, हाँ। उमेश जी ने अच्छा सवाल पूछा, सर पूरे पेपर में कितने डायग्राम के सवाल आएंगे? बेटा दो या तीन उमेश जी, नब्बे सवाल अगर आपको अटेम्प्ट करने हैं तो उसमें मान के चलिए दो से तीन सवाल मैक्सिमम डायग्राम के आते हैं, तीन से ज्यादा नहीं पूछेंगे। और उसमें भी आपको पता है कि कौन कौन से डायग्राम्स में, ठीक है, <coughs> कितने सारे डायग्राम्स पे सवाल आ सकते हैं, यह भी आपसे पूछ सकते हैं भाई। तो आपको यह पता होना चाहिए सर किस किस चैप्टर में आने की संभावना है। तो सुन लो, आपके पास इलेवेंथ की मैं बात करूं तो प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम, इनमें बहुत ज्यादा संभावना है कि डायग्राम चित्र दे देंगे और उसके लक्षण पूछ लेंगे, उससे लेबलिंग पूछ लेंगे। पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन है, एंजियोस्पर्म में रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर में डायग्राम पे सवाल बना सकते हैं। तो दो, तीन या चार, हद से हद चार से ज्यादा सवाल डायग्राम के नहीं आएंगे भाई, उससे ज्यादा नहीं आएंगे आपके पास, ठीक है। फिर आपके पास ये जिम्नोस्पर्म्स हैं भाई। अब जिम्नोस्पर्म्स में ये साइकस, ये तो अपने घर में भी लगा होता है भाई, ये तो आपको अपने गमलों में घर में बहुत जगह मिल जाएगा साइकस। ये आपके पास पाइनस है, बड़े वृक्ष, और ये आपके पास गिंको है। तो अब इस पे तो बहुत ज्यादा संभावना है, ठीक है। अब आपको पता है गिंको है, गिंको तो ये जीवित जीवाश्म का उदाहरण है, ये जीवित जीवाश्म लिविंग फॉसिल है, आपको पता होना चाहिए गिंको। साइकस में तो बहुत सारे लक्षण बन सकते हैं। कोरेलॉइड आपसे पूछ लेंगे किस इन पादपों में कौन सी जड़ें पाई जाती हैं, कोरेलॉइड रूट साइकस में पाए जाते हैं। अब आपके पास <clears throat> अब आपके पास ये जो कोरेलॉइड रूट्स हैं, कोरेलॉइड रूट्स क्या होते हैं, इस पे नील हरित शैवाल यानी ब्लू ग्रीन एल्गी जो है इसके साथ सहजीविता दर्शाती है। पाइनस के साथ कौन सी जड़ें पाई जाती है, माइकोराइजा, माइकोराइजा रूट्स पाइनस के साथ। उमेश जी एक चीज याद रखिएगा बेटा, हमेशा अपन है ना संभावना पे काम कर सकते हैं, मतलब एग्जाम में किन चीजों की आने की संभावना है, प्रोबेबिलिटी। अब देखो एग्जैक्टली क्या आएगा वो तो किसको मालूम यार, वो तो सात मई को आपको मालूम चलेगा। लेकिन अगर आपको प्रिपेयर्ड आप हो, पहले से प्रिपेयर्ड हो कि सर हाँ आएगा तो इसी में से, तो जब ये कॉन्फिडेंस होता है ना कि सर हमने जो पढ़ा है उसी में से आएगा, तो उस कॉन्फिडेंस की बात ही अलग होती है। <clears throat> माइकोराइजा में आपको पता है कवक होती है, कवक के साथ सहजीविता होती है, और कवक का वंश, क्योंकि वो भी चैप्टर में दे रखा है, कवक का वंश ग्लोमस होता है। तो ये डायग्राम टेरिडोफाइट, आप फिर याद रखना, एक टेरिडोफाइट दे सकते हैं, एक जिम्नोस्पर्म दे सकते हैं, एक ब्रायोफाइट एक टेरिडोफाइट को साथ में रख सकते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको सिस्टम पूछा जा सकता है।
ठीक है। <clears throat> फिर ये तो जिम एंजियोस्पर्म से बच्चों डायकॉट और मोनोकॉट से, इसमें तो ज्यादा कोई प्रॉब्लम है नहीं लेबलिंग का। अब ये देखो भाई, जंतु जगत है, जंतु जगत में अरीय सममिति आपको पता ही होनी चाहिए, रेडियल सिमेट्री। और रेडियल सिमेट्री का मैंने आपको बता रखा है, याद कैसे रखोगे, रेस से। अरीय सममिति रेडियल सिमेट्री का मतलब है अगर एक कॉमन अक्ष हो, सेंट्रल एक्सिस है, और कोई भी अक्ष उस सेंटर से पास अगर कर रहा है और उससे बराबर हिस्सों में डिवाइड हो रहा है ऑर्गेनिज्म, तो उसको अरीय सममिति कहते हैं। रेडियल सिमेट्री आपको किसमें देखने को मिलेगी? रेडियल सिमेट्री आपको देखने को मिलेगी सीलेंट्रेटा में। सीलेंट्रेटा के साथ साथ आपको देखने मिलेगी टेनोफोरा में, और किसमें देखने को मिलेगी? इकाइनोडर्माटा में। लेकिन इकाइनोडर्माटा के, के भी एडल्ट्स में, उसके लार्वा में नहीं, क्योंकि इकाइनोडर्माटा के लार्वा में द्विपार्श्व सममिति या बायलैटरल सिमेट्री होती है। तो आपके पास रेस याद रखिएगा, अरीय सममिति सीलेंट्रेटा और टेनोफोरा में तो है ही, और इकाइनोडर्माटा के वयस्क में होगी यानी एडल्ट्स में होगी। ठीक है, फिर आपके पास ये द्विपार्श्व सममिति है, तो बाकी पॉरीफेरा को छोड़ दो बच्चों, क्योंकि पॉरीफेरा के ज्यादातर जीव असममित होते हैं, यानी पॉरीफेरा के ज्यादातर ऑर्गेनिजम्स तो एसिमेट्रिकल हैं। पॉरीफेरा को छोड़ दो और रेस वाला सीलेंट्रेटा, टेनोफोरा और इकाइनोडर्माटा के एडल्ट छोड़ दो, बाकी सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स, बाकी सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स द्विपार्श्व सममिति हैं। Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Mollusca, Arthropoda, ये और सारे के सारे कॉर्डेट्स, ये सब के सब किस प्रकार की सममिति दर्शाते हैं, किस तरह की सिमेट्री है? बायलैटरल सिमेट्री। ठीक है भाई, फिर आपके पास ये दो जनन स्तर और तीन जनन स्तर वाला डायग्राम है, डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक। डिप्लो में दो होती हैं, तो याद रखना भी आसान है सर, डिप्लोब्लास्टिक में दो जनन स्तर हैं, तो पहले दो ले लो, पॉरीफेरा और सीलेंट्रेटा। पहले दो फाइलम कौन से हैं? पॉरीफेरा और सीलेंट्रेटा। और हमेशा याद रखना, सीलेंट्रेटा और टेनोफोरा के सामान्य लक्षण सेम है, जो जनरल फीचर्स हैं वो सीलेंट्रेटा और टेनोफोरा के सेम होते हैं। बस टेनोफोरा को सीलेंट्रेटा से अलग फाइलम में इसलिए रख दिया था क्योंकि उनमें दंश कोशिकाएं नहीं होती, तो नाइडोब्लास्ट नहीं होते थे, इसलिए टेनोफोरा अलग बनाया गया। इसका मतलब जो सिमेट्री है या जो दो जनन स्तर हैं या जो काय संगठन है, जनरल फीचर्स तो सीलेंट्रेटा और टेनोफोरा के सेम ही होंगे।
और इसका मतलब प्लेटी हेलमिंथस से लेकर सारे के सारे कॉर्डेट्स तक, चपटे कृमि प्लेटी हेलमिंथस से लेकर कॉर्डेट्स तक सब में जनन स्तर कितने होंगे? तीन जनन स्तर या ट्रिप्लोब्लास्टिक सिस्टम होता है। <clears throat> बेटा हिंदी के एनसीईआरटी में गलत दे रखा है हेमिकॉर्डेटा के बारे में, आपको याद रखना है हेमिकॉर्डेटा में ओपन है। हिंदी के एनसीईआरटी में काफी जगह गलतियाँ हैं बच्चों, मैं आपको बता देता हूँ। एक तो तंत्रिका तंत्र जो चैप्टर है उसमें हिंदी के एनसीईआरटी में गलती है, क्योंकि उसमें जो स्वायत्त तंत्रिका तंत्र है उसमें ऐच्छिक पेशियाँ दे रखी हैं, तो वो वाला जो स्टेटमेंट है एनसीईआरटी में, हिंदी एनसीईआरटी में वो गलत है, उसको सही कर देना। हेमिकॉर्डेटा का भी सिस्टम जो हिंदी के एनसीईआरटी में वो गलत दे रखा है, उसको आप सही कर देना। ठीक है, फिर आपके पास ये देह गुहा है बच्चों। देह गुहा का मतलब है सीलम की बात हो रही है, तो सीलम भी आपके पास तीन देख लो सिस्टम। ये आपके पास ए सीलोमेट है, ए सीलोमेट का मतलब जिसमें देह गुहा नहीं होती, इसका उदाहरण है प्लेटी हेलमिंथस। तो जो चपटे कृमि है प्लेटी हेलमिंथस, वो ए सीलोमेट होती है भाई। फिर बी आपके पास स्यूडोसीलोम है। स्यूडोसीलोमेट का मतलब है इसमें गुहा तो है, सीलम तो है, लेकिन ये मीसोडर्म से स्तरित नहीं है, मीसोडर्म बिखरी रहती है। तो स्यूडोसीलोमेट कौन होते हैं बच्चों? एस्के हेलमिंथस। एग्जाम्पल पे ही सवाल पूछेंगे तो स्यूडोसीलोमेट किसमें देखी जाती है? एस्के हेलमिंथस। इसका मतलब जो वास्तविक देह गुहा है, वास्तविक सीलम है, जो मीसोडर्म से स्तरित रहती है अंदर और बाहर से, वो यूसीलोमेट कहाँ से आएँगे? एनेलिडा। एनेलिडा से लेकर कॉर्डेट तक सब के सब क्या होते हैं? यूसीलोमेट होते हैं। ठीक है भाई। बेटा हाइपर सलाइन लगून्स होते हैं, वो जल के वो हिस्से होते हैं क्षेत्र जहाँ पर हाइपर सलाइन लगून्स माही जी, वो एनसीईआरटी के इकोलॉजी में दे रखा है ना, तो जिसमें लवण की मात्रा या सॉल्ट्स बहुत ज्यादा होता है। तो एनेलिडा से लेकर कॉर्डेट तक सारे यूसीलोमेट हैं। फिर इस पर देखो बच्चों, ये भी चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस, इस चार्ट में पूरा एनिमल किंगडम जो है उसको लक्षणों के आधार पर विभाजित कर दिया है और हमने वो देख ली दिए। सेल्यूलर देखो बच्चों, असममित है, कोशिकीय स्तर है और ये सब पॉरीफेरा में है। फिर अरिय सम्मिति है, एसीलोमेट है, ये सीलेंट्रेटा और टेनोफोरा है। फिर बायलैटरल सिमिट्री है, एसीलोमेट प्लेटी हेलमिंथस, स्यूडोसीलोमेट एस्के हेलमिंथस और सारे यूसीलोमेट एनेलिडा से कॉर्डेटा, यही हमने देखा है। टिश्यू ऑर्गन सिस्टम, तो ये पे ये वाले लक्षण भी आपसे पूछ सकते हैं।
<clears throat> बेटा कॉनिफर जिम्नोस्पर्म्स में आते हैं गजेंद्र जी। कॉनिफर जो है ना, ये सारे पाइनस, सेड्रस, जूनिपरस, आपका सेकोया सबसे बड़ा जो जिम्नोस्पर्म है सेकोया, रेडवुड ट्री, ये सब कॉनिफर्स हैं बेटा, ये सब जिम्नोस्पर्म्स में आते हैं। ठीक है भाई, क्लियर है तो ये आपको याद रखना है। अब डायग्राम पे सवाल बार बार कह रहा हूं, या तो एग्जाम्पल्स आएंगे या डायग्राम बने हुए आ जाएंगे, फिर आपको याद रखना है। अब ये सारे पॉरीफेरा हैं, पॉरीफेरा में ये आपके पास साइकन है, ये आपके पास नहाने में यूज करते हैं यूस्पॉन्जिया है, और ये फ्रेश वाटर स्पॉन्जिला है। इनके कॉमन नाम भी पूछ सकते हैं बच्चों, ठीक है। यूस्पॉन्जिया को हम बाथ स्पंज कहते हैं और स्पॉन्जिला को हम फ्रेश वाटर, शुद्ध जल, फ्रेश वाटर स्पंज भी कहते हैं। तो फ्रेश वाटर स्पंज किसे कहते हैं? स्पॉन्जिला को। बाथ स्पंज किसे कहते हैं? यूस्पॉन्जिया को। आह, बेटा देखो जितना टाइम है डायग्राम, मैं सिर्फ आप लोगों को एक रिलेशन बता रहा हूं कि डायग्राम्स क्यों इंपॉर्टेंट है। और एस्केहेल्मिन्थस में स्यूडोसिलोमेट, बिल्कुल माही जी बिल्कुल सही। फिर आपके पास ये देखो सीलेंट्रेटा में आपके पास ये ओरेलिया है और ये आपके पास अडेमसिया है। ओरेलिया का कॉमन नाम आपको पता होना चाहिए जेलीफिश होता है। अडेमसिया का कॉमन नाम जो है वो सी एनीमोन होता है। फिर ये दो अलग-अलग रूप भी हैं जो एनसीईआरटी में आपको ध्यान में रखना है। ये आपके पास अम्ब्रेला आकार का होता है मेड्यूसा रूप, और ये सिलेंड्रिकल रूप है बेलनाकार जिसे कहते हैं पॉलिप रूप। तो पॉलिप और मेड्यूसा जो दो अलग-अलग रूप आपको किसमें मिलते हैं? सीलेंट्रेट्स में मिलते हैं, वो है। तो ओरेलिया में केवल मेड्यूसा रूप पाया जाता है, अडेम्सिया में केवल पॉलिप रूप पाया जाता है। लेकिन कुछ ऐसे सीलेंट्रेट्स होते हैं जिनमें पॉलिप और मेड्यूसा दोनों एकांतरित पाए जाते हैं। तो पॉलिप और मेड्यूसा दोनों किसमें पाए जाते हैं? ओबेलिया में। और जिनमें पॉलिप और मेड्यूसा दोनों एकांतरित रूप से पाए जाते हैं उस पीढ़ी एकांतरण को मेटाजेनेसिस कहते हैं। यह भी पॉइंट दे रखा है एनसीईआरटी में। तो ये सब तरह के सवाल बन सकते हैं भाई, ये सारे सवाल आपके पास बन सकते हैं। ये अम्ब्रेल, ये पॉलिप सिलेंड्रिकल रूप होता है, मेड्यूसा आ, क्या कहते हैं आपके पास अम्ब्रेला शेप। ये एसेक्सुअली अलैंगिक जनन दर्शाता है, ये लैंगिक जनन या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दर्शाता है।
रामकिशोर जी, कॉर्डेट्स और नॉन कॉर्डेट्स का मतलब क्या होता है बेटा? आप इसी साल नीट की तैयारी कर रहे हैं क्या? अगर आप सात आठ या नौ दिनों के बाद नीट का एग्जाम देने जा रहे हैं बेटा, और अगर आपको कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट नहीं पता बेटा तो थोड़ा गड़बड़ है बेटा। और या तो आप हमारे मजे लेने आए हैं यहाँ पर सर, हम तो इसलिए कमेंट करने आए हैं, क्यों कुछ काम नहीं था तो इसलिए आ गए आपको कमेंट करने, तो उससे फायदा नहीं है बेटा, आप ही का टाइम खराब होगा। लेकिन अगर सही मायने में ईमानदारी से कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट के बारे में नहीं मालूम है बेटा, तो फिर और इसी साल इन दस नौ दस दिनों के बाद नीट देने जा रहे हो, तो मेरे पास इसका जवाब नहीं है बेटा। मतलब कोशिश कीजिए कि आपके बेसिकली फाउंडेशन को सुधारिए, फाउंडेशन सुधारिए और थोड़ी और मेहनत करिए और थोड़ा एक साल और दीजिएगा फिर, और तो मैं क्या है, और हमारे मजे लेने आए तो ले सकते हो यार, ठीक है। अंदर से सर हमको तो पता है कॉर्डेट नॉन कॉर्डेट क्या है, अंदर से हमको पता है सारे उदाहरण, अंदर से हमारी तैयारी जबरदस्त है, हम तो आपका चेहरा देखा, हमको मजे लेने का मन किया तो मजे लेने के लिए कमेंट कर दिया, तो वो अलग बात है, तो वो ले लीजिए, अलाउड है यार, ठीक है। ठीक है भाई, पॉलिप मेड्यूसा। फिर ये दंश कोशिका का एक उदाहरण नाइडोब्लास्ट, सीलेंट्रेट के अंदर ये आपके पास दंश कोशिका जिसे कहते हैं नाइडोब्लास्ट। ठीक है भाई, टेनोफोरा में लार्वा अवस्था होती है भाई, टेनोफोरा की लार्वा अवस्था को सिड्डिपिड लार्वा, सिड्डिपिड लार्वा होता है भाई, ये भी याद रखना। वैसे एनसीईआरटी में नहीं है, बट टेनोफोरा में अप्रत्यक्ष विकास है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, मतलब लार्वा देखा जाएगा। ठीक है भाई, ये प्लूरोब्रेकिया, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लूरोब्रेकिया टेनोफोरा का उदाहरण है। इसमें देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, गमनांग हेतु आठ सीलिएटेड कोम्ब प्लेट्स हैं, और ये आठ सीलिएटेड कोम्ब प्लेट्स गमनांग के रूप में यानी लोकोमोटरी ऑर्गन होती हैं। टेनोफोरा को और किस नाम से जानते हैं बच्चों? इनको हम कॉम्ब जेलीज भी कह सकते हैं, सी वॉलनट्स भी कह सकते हैं। तो ये सब टेनोफोरा या टेनोप्लेना, इनमें जैव प्रदीप्ति का लक्षण है भाई, बायोल्यूमिनिसेंस का लक्षण भी देखा जाता है, लेकिन इनमें दंश कोशिकाएं नहीं होती, इसलिए इनको अलग रख दिया गया है। अरे बहुत बढ़िया ऑक्सीजन जी, सत्तर में से 69 नंबर आए हैं आपके, बहुत बढ़िया यार, आप ये आपकी मेहनत है बेटा, बहुत अच्छा। तो इस पे आपके पास याद रखना है। फिर ये प्लेटी हेलमिंथस, प्लेटी हेलमिंथस में ये आपके पास टेप वर्म, हाँ टीनिया सोलियम टेप वर्म है, और ये आपके पास फैसियोला यानी लिवर फ्लूक है। ठीक है, ये ज्यादातर परजीवी हैं बच्चों, दोनों के दोनों आपको ध्यान में रखने हैं, परजीवी या पैरासाइट्स होते हैं। ये डायग्राम देख के आपसे पूछ लेंगे इनमें उत्सर्जन तंत्र क्या होता है भाई, बेटा नाइडोब्लास्ट किसी का मेंबर नहीं है, नाइडोब्लास्ट तो दंश कोशिकाएं हैं, सीलेंट्रेटा में मिलती हैं। सीलेंट्रेटा में जो दंश कोशिकाएं होती है इनको नाइडोब्लास्ट कहते हैं, तो सारे सीलेंट्रेटा में मिलती हैं बेटा। अब इनमें उत्सर्जन अंग आपसे पूछ सकते हैं बच्चों, तो याद रखना इनमें उत्सर्जी अंग फ्लेम सेल्स, ज्वाला कोशिकाएं होती हैं, यानी सोलेनोसाइट्स होती हैं। तो ये डायग्राम बनाकर आपसे पूछ सकते हैं। डायग्राम है, इसका मतलब ये चपटे कृमि है, प्लेटी एलमिंथस है। प्लेटी एलमिंथस का लक्षण ही क्या है कि फ्लेम सेल्स, ज्वाला कोशिकाएं, और ज्यादातर क्या होते हैं, परजीवी या पैरासाइट्स। ये लिवर फ्लूक का मतलब फैसियोला है भाई, और ये टीनिया सोलियम यानी आपके पास टेपवर्म है। फिर ये तो ध्यान ही है। फिर आपके पास ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज भाई, जहां से एस्के हेलमिंथस चालू होता है बहुत सारी चीजें बदल जाती हैं। एस्के हेलमिंथस आते ही बहुत सारी चीजें बदल जाती हैं। क्या-क्या बदल जाता है? एस्के हेलमिंथस से पहले तक अंग होते थे, अंग तंत्र, ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम सबसे पहले एस्के हेलमिंथस में आया। कौन सा सिस्टम सबसे पहले आया भाई? आहार नाल सबसे पहले पूरी विकसित इसमें होती है, डाइजेस्टिव सिस्टम सबसे पहले। सविता जी ने पूछा ऐसा डाइजेशन किसमें कहां पाया जाता है, तो सुनो, आओ सुनिए सविता जी। सबसे पहला पॉरीफेरा, पॉरीफेरा के अंदर डाइजेशन जो है वो कोशिका के अंदर होता है, इंट्रासेल्यूलर, ठीक है। इंट्रासेल्यूलर किसमें मिलेगा? पॉरीफेरा में। पॉरीफेरा के बाद आइए सीलेंट्रेटा में। सीलेंट्रेटा में डाइजेशन इंट्रासेल्यूलर और एक्स्ट्रासेल्यूलर दोनों होता है। और उसके बाद से जितने भी जानवर हैं, प्लेटी हेलमिंथस से लेकर पूरे कॉर्डेट्स तक, सब में डाइजेशन सेल के बाहर एक्स्ट्रा सेल्यूलर होता है। ठीक है, तो मैं यही तो चाहता हूं यार, जिस तरह से हमारी एनसीईआरटी तैयार है ना, जिस तरह से हमें मालूम है एनसीईआरटी में कहां कहां दे रखा है, बस आप ही लोगों को उसी तरह तैयार करना है। उतना तरीके से तैयार कर लिए बहुत आसान मजा लगेगा आपको। तो पॉरीफेरा में डाइजेशन इंट्रासेल्यूलर है, सीलेंट्रेटा में इंट्रासेल्यूलर एक्स्ट्रासेल्यूलर दोनों है, और बाकी सारे इसके आगे के सारे जंतुओं में एक्स्ट्रासेल्यूलर है। भाटी जी क्या पूछ रहे हैं बेटा? अब, अब आप कमेंट अब देखें हमने, आप रिप्लाई क्या पूछिए, चलिए आपका जवाब देते हैं। आप क्या सवाल है आपका पूछिएगा, <coughs> पूछिए भाटी जी क्या पूछ रहे हैं आप। रेनेट सेल्स क्या होती हैं बेटा? एच आकार की रेनेट कोशिकाएं जो होती हैं वो उत्सर्जन में काम करती हैं, एस्के हेलमिंथस में पाई जाती हैं, लेकिन एनसीईआरटी में नहीं मेंशन है। ठीक है, एनसीईआरटी में रेनेट सेल्स की बात नहीं कर रखी है, बट फिर भी रेनेट सेल्स एच आकार के उत्सर्जन कोशिकाएं हैं जो एस्के हेलमिंथस में देखी जाएंगी। ठीक है बेटा, ये डाइजेस्टिव सिस्टम है, एनसीईआरटी में दे रखा है। इनमें मस्कुलर फेरिंग्स भी होता है, पेशिया ग्रसनी वाला विकसित पाचन तंत्र एस्के हेलमिंथस में पहली बार मिलेगा।
फिर इनमें स्यूडोसीलोमेट होती हैं, विशेष लक्षण है इनका, स्यूडोसीलोमेट है। और सबसे इंपॉर्टेंट, पहली बार यूनिसेक्सुअल एनिमल्स हैं, नर और मादा पहली बार इधर ही अलग हुए हैं, नर और मादा पहली बार यहीं पर अलग हुए हैं। इससे पहले सारे उभयलिंगी, सारे बाइसेक्सुअल एनिमल्स थे। पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टेनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्था, सब के सब बाइसेक्सुअल, सब के सब बाइसेक्सुअल थे, उभयलिंगी। पहली बार यूनिसेक्सुअल किसमें आए भाई? एस्करिस में। और इनमें नर देखो, ऐसे तो एक्चुअली नर थोड़ा छोटा होता है, इसमें छोटा होता है और कर्व्ड, घुमावदार है। मादा आपको पता होनी चाहिए लंबी होती है और स्ट्रेट होती है। तो नर और मादा अलग अलग है, यूनिसेक्सुअल है, और देखकर पता भी कर सकते हैं, देखकर पता भी कर सकते हैं भाई, देखकर पता भी कर सकते हैं नर कौन सा है, मादा कौन सा है। लैंगिक द्विरूपता भी पाई जाती है, जैसे कॉकरोच में मिलती है ना, जैसे तिलचट्टे में लैंगिक द्विरूपता मिलती है, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म, एनल स्टाइल्स मेल में होते हैं, फीमेल में नहीं होते, इसी तरह से इनमें भी मिलेगा। देखो लैंगिक द्विरूपता, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म एस्केरिस में मिलेगी, कॉकरोच में मिलेगी और ड्रोसोफिला में भी मिलेगी, क्योंकि ड्रोसोफिला जो जेनेटिक्स का चैप्टर है, मॉर्गन ने जिस पर एक्सपेरिमेंट किए थे उसमें ड्रोसोफिला के साइड में दो छोटे डायग्राम बना रखे हैं, नर को छोटा बना रखा है, मादा को बड़ा बना रखा है। तो नर छोटे होते हैं, मादा बड़ी होती है। ड्रोसोफिला में भी, उसमें भी लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। और यही एक लक्षण था कि मॉर्गन ने ड्रोसोफिला को अपने प्रयोग के लिए यूज किया था। और भी कारण थे कि वो आसानी से कृत्रिम माध्यम पे संवर्धित हो सकती थी, ठीक है, उसका जीवन चक्र, उसका लाइफ साइकिल दो हफ्ते में पूरा हो जाता है, लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है, और उनमें जितनी भी आनुवांशिक विविधताएं होती हैं, जो जेनेटिक वेरिएशंस हैं, उसको लो पावर माइक्रोस्कोप में देख सकते हैं। ठीक है, तो मतलब आप 360 डिग्री एक चीज को दूसरे चीज से जोड़ सकते हो, दूसरे को तीसरे चीज से जोड़ सकते हो। 360 डिग्री एनसीईआरटी तैयार कर लीजिएगा। अरे वर्षा जी, उसके बाहर ना कभी कुछ आया है ना कभी आएगा यार। नोट्स आपने पढ़ लिए, एनसीईआरटी आपने पढ़ ली है, तो फिर उसके बाद कुछ नहीं आएगा। बेटा इंट्रा का मतलब होता है सेल के अंदर और इंटर का मतलब होता है दो सेल के मध्य। ठीक है, चलो अब ये एनेलिडा भाई, एनेलिडा में आपके पास ये खून चूसने वाली हिरुडिनेरिया है, ब्लड सकिंग लीच, और ये आपके पास निरीस है। तो ये एनेलिडा है। बहुत सारे सवाल बना सकते हैं इसमें। <coughs> बढ़िया भाई, 320 नंबर आराम बढ़िया आएंगे भाई इसी तरीके से।
तो अब इनमें एनेलिडा में बच्चों देखो नेफ्रीडिया होता है, लोकोमोटरी ऑर्गन इसमें नीरीस में पैरापोडिया है जो स्विमिंग में मदद करते हैं, ठीक है। फिर इसमें आपको क्या ध्यान में रखना है, परिसंचरण तंत्र इंपॉर्टेंट चीज है, सर्कुलेटरी सिस्टम, परिसंचरण तंत्र क्लोज्ड होता है, परिसंचरण तंत्र क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम इसमें पाया जाता है, ठीक है भाई। ये डायग्राम्स हैं। अब ये देखो, ये आर्थ्रोपोडा के हैं भाई, ये सारे आर्थ्रोपोडा के हैं। इसमें देखो लोकस्ट है पहला, तो लोकस्ट यानी टिड्डी, एनसीईआरटी में लोकस्ट को कह रखा है, ये झुंड में रहते हैं बच्चों, झुंड में रहते हैं तो इनको ग्रिगेरियस पेस्ट कहते हैं। ग्रिगेरियस इंग्लिश में लिखा हुआ है, ग्रिगेरियस का मतलब झुंड में रहने वाले, तो ग्रिगेरियस पेस्ट या प-, प-, ये है लोकस्ट है। बाकी आप लोगों को पता है प्रॉन, ये डायग्राम बनाकर पूछ सकते हैं, इसमें उत्सर्जी अंग कौन सा होता है जरा बताना, तो कमेंट चेक करता हूं बच्चों आप लोगों के, जरा बता दो तो कि प्रॉन जो है उसमें उत्सर्जन अंग कौन सा होता है, मजा आ जाएगा। <clears throat> जरा बताओ तो प्रॉन के अंदर उत्सर्जी अंग कौन सा मिलता है? अरे जवाब तो दो भाई। बहुत बढ़िया भाई, एंटीनरी या ग्रीन ग्लैंड्स, एंटीनरी या ग्रीन ग्लैंड्स मिलते हैं। और स्पाइडर्स आते हैं एरेक्निडा, उसमें कॉक्सल ग्लैंड्स होते हैं, बिल्कुल सही। और कीटों में मतलब बटरफ्लाई या इंसेक्ट्स में एंड इनमें माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स, माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स बच्चों कीटों में, इंसेक्ट्स में होंगे भाई, कॉकरोच के अंदर, बटरफ्लाई के अंदर, मच्छरों के अंदर, उनके अंदर माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स होते हैं, ठीक है। ये मोलस्का के एग्जाम्पल भाई पाइला, ये पाइला जिसको कॉमन नाम से क्या जानते हैं, एप्पल स्नेल है ये भाई। और ये ऑक्टोपस है, ऑक्टोपस जिसको डेविल फिश कहते हैं, तो ऑक्टोपस को डेविल फिश। ये मोलस्का है, सॉफ्ट बॉडीड एनिमल, कोमल काय वाले जंतु होते हैं, कोमल काय इनकी बॉडी होती है, ठीक है ना, बिल्कुल सही। उसके बाहर एक मेंटल पाया जाता है। इनमें श्वसन हो या उत्सर्जन हो, क्लोम गिल्स के द्वारा होता है। ये सारे लक्षण आपको इसमें ध्यान में रखने हैं। बेटा लार्वा सविता जी, जिसमें लार्वा होगा उसका अप्रत्यक्ष विकास है, जिसमें लार्वा नहीं होगा उसमें प्रत्यक्ष डेवलपमेंट। डायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब है लार्वा नहीं होता, और अप्रत्यक्ष का मतलब है जिसमें लार्वा पाया जाता है।
ठीक है, इसके अंदर सीपिया भी होता है, बिल्कुल सही, जिसको कटल फ़िश कहते हैं बच्चों। सीपिया कटल फ़िश, ये सीपिया ऑक्टोपस में देखो, वैसे तो इनके अंदर परिसंचरण तंत्र खुले प्रकार का होता है, लेकिन ऑक्टोपस, सीपिया, ये जो सिफेलोपोडा है, इनका परिसंचरण तंत्र बंद प्रकार का होता है, ये भी ध्यान में रखना है। इंदौर जी ने पूछा है, सर रिकॉम्बिनेंट डीएनए का केवल यूकैरियोटिक बेस में करते हैं? नहीं बेटा, पुनर्योजक डीएनए आप जीवाणु में भी डाल सकते हैं बेटा, प्रोकैरियोट्स में भी डाल सकते हैं। किसने कहा यूकैरियोट्स में नहीं? ठीक है, फिर आपके पास ये आखिरी इकाइनोडर्माटा है भाई, इकाइनोडर्माटा स्टार फ़िश एस्टरिस, और ये ओफियोरा। ओफियोरा को क्या कहते हैं? भंगुर तारा यानी ब्रिटल स्टार कहते हैं इसको। और ये आपके पास एस्टरिस है, स्टार फ़िश है, ठीक है ना। इनमें जल संवहनीय तंत्र, इनमें विशेष लक्षण क्या पाया जाता है बच्चों? जल संवहनीय तंत्र या वाटर वैस्कुलर सिस्टम पाया जाता है। तो वाटर वैस्कुलर सिस्टम या एम्बुलैक्रल सिस्टम किसका लक्षण है आपके पास? ये इकाइनोडर्माटा का है। तो डायग्राम के आधार पर आपसे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, ठीक है। फिर आपके पास ये बेलेनोग्लोसस हेमिकॉर्डेटा भाई, बेलेनोग्लोसस हेमिकॉर्डेटा है, किसके बीच की संयोजक कड़ी है? कॉर्डेट्स और नॉन कॉर्डेट्स के बीच का कनेक्टिंग लिंक है, तो इसमें वास्तविक नोटोकॉर्ड नहीं होती। फिर कृमि जैसी बॉडी होती है, वर्म लाइक बॉडी है, प्रोबोस्किस, कॉलर और ट्रंक में विभाजित होती है। परिसंचरण तंत्र खुले प्रकार का है, याद रखना। फिर आपके पास ये देखो कॉर्डेट के लक्षण है भाई, कॉर्डेट के लक्षण नोटोकॉर्ड पाई जाती है। नोटोकॉर्ड किस जनन स्तर से विकसित होती है? मीसोडर्म। तंत्रिका रज्जु नर्व कॉर्ड पाई जाती है जो एक्टोडर्म से विकसित होती है। नर्व कॉर्ड नॉन कॉर्डेट्स में भी मिलती है, कॉर्डेट्स में भी मिलती है, लेकिन हमारे अंदर जो नर्व कॉर्ड है, स्पाइनल कॉर्ड, वो पीछे की तरफ होती है। पीछे का मतलब है डोर्सल होती है, पृष्ठीय होती है, और एक होती है, सिंगल होती है, और खोखली होती है, हॉलो। तो कॉर्डेट्स का जो तंत्रिका रज्जु है यानी जो नर्व कॉर्ड है वो पृष्ठीय होगी, डोर्सल, एकल होगी और खोखली। लेकिन जो नॉन कॉर्डेट्स होते हैं, नॉन कॉर्डेट्स में इसका उल्टा कर दो, अधरीय होगी, सिंगल नहीं डबल होगी, और हॉलो नहीं ठोस होगी। फिर क्लोम दरारें, गिल स्लिट्स किसमें मिलेंगी? कॉर्डेट्स में, नॉन कॉर्डेट्स में नहीं होती। और पोस्ट एनल टेल, पूंछ मिल सकती है जो किसी नॉन कॉर्डेट में नहीं पाई जाती। तो ये लक्षण जो है वो कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट के अंतर भी आपको बता देते हैं। ठीक है भाई। <clears throat> हाँ बेटा, जब बॉटनी हो, जुआलॉजी हो, पूरी ही बायोलॉजी पढ़ाते हैं हम, ठीक है। तो बच्चों देखो, एक मुख्य उद्देश्य ये डायग्राम वाले टॉपिक लाने का ये था कि हर डायग्राम से तीन तरह के सवाल आप तैयार कर सको, उस डायग्राम की लेबलिंग तैयार कर सको, उस डायग्राम, वो डायग्राम किस चीज का है, किस ऑर्गेनिज्म का है वो पता कर सको, और उससे संबंधित उसके लक्षण जो हैं वो आप तैयार कर सको। यही उद्देश्य था आज के सेशन का बच्चों, ठीक है। अब मैं देखो इतना जरूर आपसे निवेदन करना चाहूँगा बच्चों कि आप लोग बहुत मेहनत, बहुत बढ़िया तरीके से लगातार पूरे साल भर मेहनत कर रहे हैं। हम लोग भी यूट्यूब के माध्यम से लगभग लगभग दो तीन महीने से जुड़े हुए हैं। लगभग दो तीन महीनों में हमने NCERT page by page series किया है, वन शॉट किया है, एग्जाम्पल्स हैं, क्वेश्चंस आपको कराए हैं। तो I hope इतना सारा मटेरियल आपके पास अब है कि लास्ट के आठ नौ दिनों में आप खुद चौदह से यानी बारह से तेरह घंटे मन लगाकर एनसीईआरटी को बढ़िया तरीके से तैयार कर सकेंगे। देखिए वैसे हर व्यक्ति, हर स्टूडेंट का अपना एक इंटरप्रिटेशन होता है, अपना एक तरीका होता है पढ़ने का, बट मेरे एक्सपीरियंस और मेरे अनुभव से आपको जरूर इतना बताना चाहूँगा कि लास्ट के आठ से नौ दिनों में जितना हो सके सेल्फ स्टडी जो है, अपने आप जितना एनसीईआरटी को खोलकर अब आप पढ़ सको वो जरूर कीजिएगा। कोशिश बेटा पूरी करी है कि आपको एनसीईआरटी को आसान बना सकूँ, चीजें आपको बता सकूँ कि किस तरह से एग्जाम में आएँगी, क्वेश्चंस हमने सॉल्व किए हैं उसी तरीके से। इतना जरूर याद रखना बच्चों, जैसा हमने पढ़ा है, जैसा आप लोगों ने पढ़ा है वैसे ही सवाल आएँगे। पेपर आसान ही आएगा, पेपर में सवाल वही आएँगे जो आपने पढ़े हैं, उसी हिसाब से पूछे जाएँगे। बस इतना फर्क हो सकता है कि उस समय आपको या तो याद आएँगे या नहीं आएँगे, और वो याद उस समय पर आ जाए, उस मिनट में, हर सवाल के तीन मिनट के अंदर अंदर वो आपको जवाब याद आ जाए, वो तभी संभव होगा जब आपने उस चैप्टर को कम से कम दस बार पढ़ा होगा। तो बस दस बार एक चैप्टर को जरूर पढ़िएगा, एनसीईआरटी को बढ़िया तरीके से तैयार करिएगा, एग्जाम तो आप बढ़िया ही करके आएँगे। ठीक है बच्चों, इसी तरह से मेहनत करते रहिए। भगवान से जरूर आशा करूँगा कि आप लोगों का एग्जाम जो हो, आप लोगों का पेपर जो हो वो बहुत बढ़िया हो। और जिस दिन पेपर हो सात मई को, उस दिन आप जरूर हमको मैसेज करके बताएँ या कमेंट करके बताएँ कि सर बहुत अच्छा पेपर हुआ, जैसा आपने कहा था वैसा ही पेपर आया, जैसा सवाल आपने करे थे उसी तरह से पूछे गए थे। ठीक है, बढ़िया बढ़िया तरीके से पढ़ते रहिए बच्चों। बहुत बहुत धन्यवाद।